Assalam u Alaikum Friends, welcome to Extreme GFX. आज की जो video है बहुत स्पेशल है। इसमें मैं आपको दो मेथड्स बताऊंगा कि किस तरह से आप अपनी प्रेजेंटेशन को video में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को। यहाँ पे मैंने एक प्रेजेंटेशन ओपन की है, Camtasia की डिफ़ॉल्ट प्रेजेंटेशन है, और किस तरह से आप इसकी add-in इस्तेमाल करते हुए Camtasia के ज़रिए अपनी प्रेजेंटेशन को video में कन्वर्ट कर सकते हैं, इसमें मेथड सारा बताया हुआ है। मैं इसी प्रेजेंटेशन को इसमें डिस्कस करूंगा और उसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि बगैर किसी एक्सटर्नल software को इस्तेमाल करते हुए जस्ट powerpoint की मदद से आप किस तरह से अपनी प्रेजेंटेशन को video में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑप्शन नज़र आ रही होगी स्लाइड शो की, आपने यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन नज़र आ रही है रिकॉर्ड your slide show. यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको फर्दर दो ऑप्शन मिल जाती हैं कि आप अपनी करंट स्लाइड से रिकॉर्डिंग स्टार्ट करना चाहते हैं या आप बिगिनिंग से जो है वो इस प्रेजेंटेशन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं। तो मैं अगर इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन इस टाइम चूज़ करूं तो कोई डिफरेंस नहीं होगा, क्योंकि मैंने सिलेक्ट भी यहाँ पे इस वक्त फर्स्ट स्लाइड ही की हुई है। तो मैं इसको इसी ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ, record from the current slide. तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक करूँगा, इसमें स्टार्ट में देखें कि हमारे पास रिकॉर्ड बटन है, स्टॉप बटन है, उसके बाद रिप्ले बटन है कि हम एक दफ़ा अपनी जो है वो स्लाइड को पूरी तौर पे रिकॉर्ड करके इसको रिप्ले यहाँ से करके देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं इसको। अगर हमें रिकॉर्डिंग पसंद नहीं आई तो हम यहाँ से जाके इसको क्लियर भी कर सकते हैं। फर्दर यहाँ पे भी कुछ सेटिंग्स मौजूद हैं ऑडियो की कि आप अपना माइक कौन सा इस्तेमाल करना चाहते हैं, अपना कैमरा कौन सा इस्तेमाल करना चाहते हैं। अगर आपने अपना वेब कैम ऑन करना है तो यहाँ पे क्लिक करके इसको ऑन कर सकते हैं और इसका डिस्प्ले ऑन या ऑफ यहाँ से किया जा सकता है। मैंने इस वक्त वेब कैम ऑफ किया हुआ है तो इसलिए ये ऑप्शन डिसेबल्ड नज़र आ रही है। यहाँ पे आपके पास माइक की ऑप्शन भी मौजूद है कि आप अपना माइक जो है वो प्रेजेंटेशन के दौरान म्यूट भी कर सकते हैं। और यहाँ पे कुछ एनोटेशंस जो है वो आपको मिल जाते हैं, इनको इस्तेमाल करते हुए आप कुछ चीज़ समझाना चाहें यहाँ प्रेजेंटेशन में तो इनको यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल यहाँ पे हाईलाइटेड है और हाईलाइटर को भी इस्तेमाल कर सकते हैं प्रेजेंटेशन में। रिमूव करना चाह रहे हैं तो इसको रिमूव कर सकते हैं। इसी तरह हमारे पास पेन भी अवेलेबल है और इसको रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके इस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास रिमूव हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे हमारे पास लेज़र पॉइंटर है जो प्रेजेंटेशन में इस्तेमाल होता है। अब अपनी प्रेजेंटेशन को कुछ स्पेसिफिक पॉइंट समझाने के लिए अगर ये पॉइंटर यूज़ करना चाहते हैं तो ये भी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। तो अब हम अपनी प्रॉपर presentation स्टार्ट करते हैं। यहाँ से रिकॉर्ड बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास काउंटडाउन स्टार्ट हो जाएगी। Hello friends, record a presentation using Camtasia add-in. You can start this by going to the add-in tab, and after that I would like to tell you about how you can use this toolbar to record your presentation. First of all, here is the record button present. After that, toggle mouse option, toggle camera option, display camera preview you can adjust by clicking here, and after that adjust specific recording option from here. After that you can start your recording. Uh, before you start, you can check recording options from here, and after that press record button, and you can test your audio, and then you should press the start recording button.
You can finish your recording by pressing escape button and you can give the name of presentation, and in the last you can produce or edit this video using Camtasia. Uh, this option depends upon you. If you want to edit your video, you can edit through Camtasia, and if you want to produce video, you can produce as well from this add-in. This was the whole presentation. Thank you very much. मैं इसको यहाँ से स्टॉप कर देता हूँ। हमारे पास जो प्रेजेंटेशन थी वो रिकॉर्ड हो चुकी है। रिकॉर्ड करने के बाद यहाँ पे ये देखिए हमारे पास एक ऑडियो आइकॉन जो है वो अपीयर हो गया है। मैं सारी स्लाइड्स पे आपको दिखा देता हूँ, सारी स्लाइड्स पे मौजूद है। जो हर स्लाइड पे मैंने रिकॉर्डिंग की है ऑडियो की, वो हर स्लाइड के ऊपर मौजूद है। मैं इसको यहाँ पे इस वक्त जो है वो क्रॉस कर देता हूँ और मैं अपनी जो है वो मेन powerpoint प्रोग्राम में आ गया हूँ। अगर मैंने इस video को एक्सपोर्ट करना है तो मैं यहाँ पे फाइल में जाके एक्सपोर्ट में जाऊँगा और क्रिएट अ video, यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन मिल जाती हैं 4K ultra H D, full H D, seven twenty, four eighty P. तो यहाँ पे जो ऑप्शन आपको रिक्वायर्ड है आप चूज़ कर सकते हैं। मैं आपको सिर्फ बताने के लिए क्योंकि ये video क्रिएट की है, मैं इस वक्त जो है वो फोर एटी पी सिलेक्ट कर लेता हूँ और क्रिएट अ video पे क्लिक करता हूँ। ये मेरे पास लोकेशन मांगेगा। मैं इस वक्त जो लोकेशन है वो पिक्चर फोल्डर जो है इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे नाम जो है वो मौजूद है Camtasia गेटिंग स्टार्टेड गाइड। मैं इसको सेव कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने सेव पे क्लिक किया तो ये देखिए रेंडरिंग यहाँ पे स्टार्ट हो गई है। ये कुछ टाइम ले लेगी। मैं थोड़ा सा video को फास्ट करने लगा हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए हमारी रेंडरिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद मैं आपको लोकेशन पे लेके जाता हूँ जहाँ पे ये फाइल सेव हुई है। इसका साइज़ 3.93 MB है, 1 मिनट एंड 24 सेकेंड्स है इसकी length. Hello friends, record a presentation. All here is the record button present, a specific recording option button, and you can give the name of using Camtasia. Produce this. Uh, this was the whole presentation. Thank you very much. आपने देखा कि बहुत ही अच्छी रिकॉर्डिंग हुई है हमारे पास यहाँ पे powerpoint इस्तेमाल करते हुए। हमने कोई अभी तक एक्सटर्नल software इस्तेमाल नहीं किया, जस्ट मैंने आपको एक्सटर्नल software यूज़ करने का यहाँ पे तरीका बताया है अभी तक। तो अब मैं प्रैक्टिकली भी आपके सामने एक्सप्लेन कर देता हूँ एक दफ़ा मेथड कि आप Camtasia की ऐड इस्तेमाल करते हुए किस तरह से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं ताकि आपको अच्छे तरीके से इसकी समझ आ सके। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे ऐड इन टैब में जाना है और ऐड इन टैब में आपको वही टूल बार नज़र आ रही होगी जो मैंने सारी ऑप्शन डिस्कस कर दी हैं ऑलरेडी। तो आपने जस्ट रिकॉर्ड पे क्लिक करना है। यहाँ पे ये देखिए लाइव प्रीव्यू आ रहा है यहाँ पे, और मेरी प्रेजेंटेशन चूँकि ऑलरेडी रिकॉर्ड की हुई थी वो चल पड़ी है यहाँ से। मैं इसको फ़िलहाल स्केप प्रेस कर देता हूँ। मैं ये सारी रिकॉर्डिंग्स जो है वो रिमूव कर देता हूँ क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी एक्सपोर्ट कर लिया। मैं कंट्रोल प्लस जी प्रेस कर देता हूँ ताकि मेरी सारी रिकॉर्डिंग जो है वो यहाँ से ख़त्म हो जाए। तो आप देख रहे होंगे यहाँ से जो है वो सारी रिकॉर्डिंग्स जो है वो सारी ख़त्म हो गई हैं। इसके बाद मैं यहाँ से इस रिकॉर्ड पे क्लिक करता हूँ और अगेन रिकॉर्डिंग यहाँ से स्टार्ट कर सकता हूँ। ये मेरे पास यहाँ पे इस वक्त टेस्ट प्रोसेस चल रहा है मेरे माइक का।
और मैं अगर प्रैक्टिकली यहाँ पे स्टार्ट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्लिक करके इसको स्टार्ट कर सकता हूँ। ये देखिए मेरे पास स्टार्ट हो चुका है प्रोसीजर। मैं इस वक्त प्रेजेंटेशन रिकॉर्ड करने नहीं लगा, जस्ट मैं आपको बताना चाह रहा था कि किस तरह से आप यहाँ से प्रेजेंटेशन से video बना सकते हैं Camtasia add-in इस्तेमाल करते हुए प्रैक्टिकल तौर पे। तो यहाँ पे आपके पास जो ऑप्शन मिलती हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। आप स्लाइड को गो थ्रू करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपके पास बटन मौजूद हैं, आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको ये ऑप्शंस मिल जाती हैं, लेज़र पॉइंट, पेन, हाइलाइटर, वो जो ऑप्शंस ऑलरेडी powerpoint पे मौजूद थी वो सारी ऑप्शंस यहाँ पे मौजूद हैं। इसके अलावा सिंगल पेज पे आपके पास सारी स्लाइड देखने की ऑप्शंस भी यहाँ पे मौजूद हैं। मैं इसको बैक कर लेता हूँ और ये इसके बाद जूम के ऑप्शन भी मौजूद है कि अगर आपने एक स्पेसिफिक पार्ट अपनी प्रेजेंटेशन का जूम करके उसको डिस्कस करना है तो उसको जूम करके भी डिस्कस कर सकते हैं। मैं इसको जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, आपने बैक जाना है तो इसके प्रेस करेंगे, ये बैक आ जाएंगे। इसके अलावा कुछ मज़ीद ऑप्शंस भी मौजूद हैं। यहाँ आपने सारी रिकॉर्डिंग करने के बाद यहाँ पे एंड शो पे क्लिक करेंगे, ये आपकी रिकॉर्डिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब ये पूछ रहा है कि आपने स्टॉप करनी है रिकॉर्डिंग या कंटिन्यू करना है रिकॉर्डिंग को। मैं यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ। स्टॉप करने के बाद ये मेरे पास लोकेशन पे सेव कर लेगा इस फाइल को। मैं इसको कोई नाम डिफरेंट दे देता हूँ, लेट्स सपोज गाइड वन कर देता हूँ और इसको सेव कर लेता हूँ। यहाँ पे मेरे पास फर्दर ऑप्शन पूछ रहा है कि मैंने यहाँ से video प्रोड्यूस करनी है या मैंने इसको एडिट करना है पहले, तो इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर सकता हूँ। आपने अपनी मर्जी से सिलेक्ट करनी है ऑप्शन जो आपको रिक्वायर्ड है। तो मैं यहाँ से अभी कैंसिल कर रहा हूँ। होप सो कि आपको प्रेजेंटेशन को video में किस तरह कन्वर्ट करना है दोनों मेथड बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गए होंगे और आपको आज की ये video पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पे अगर न्यू है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन भी लाजमी तौर पे प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही कोई नई video अपलोड होती है तो फौरी तौर पर आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। मुलाकात होगी नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।